Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी banknifty में क्या व्यूज बन रहे और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का वीकली का चार्ट लगा हुआ है और पूरा टॉप डाउन analysis हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे निफ्टी में हमने प्रीवियस कुछ मंथ में एक बहुत ही अच्छा फॉल देखा था, उसके बाद में मार्केट बहुत ही अच्छा रिकवर कर रहा है और एक इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर गिरने में बहुत टाइम लगाया, बट लगभग one two three four four candles में ही लगभग 50% रिकवरी हो चुकी है और इसी वजह से वो अपने एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची लेवल पे आ चुका है। अगर मैं यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लूंगा और इस वाले फॉल को एकदम टॉप से लेके बॉटम तक लगा दूंगा तो आपको यहाँ पर से बहुत ही अच्छे नंबर्स देखने को मिलेंगे। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने आज 0.5 मतलब एग्जैक्टली यहीं पर से रिजेक्शन लिया और यहीं पर से हमें एक प्रॉफिट बुकिंग दिखी। अभी ये प्रॉफिट बुकिंग कितने नीचे तक जा सकती है वो भी आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूँ, बट फिलहाल ये प्रॉफिट बुकिंग का साइन हमने आज यहाँ पर देखा और प्राइस ने सपोर्ट कहाँ पर लिया, एग्जैक्टली हमारे 0.382 पर यहाँ पर सपोर्ट लिया और यही अभी लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। अगर ये डाउन साइड में ब्रेकडाउन करता है तो ऑब्वियसली डाउन साइड में हम अच्छे टारगेट्स देखने को मिलेंगे। अभी अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो सिंपल हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे कि अगर प्राइस ये 0.382 का लेवल डाउन साइड में ब्रेकडाउन करता है तो कितना नीचे तक आ सकता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, सिंपल फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लेना है और जैसे कि हमने बात की, आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने क्या किया, यहाँ पर एक इंपल्स मूव लगाया, then यहाँ पर से एक रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो वही हमें करना है। सिंपल यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लेना है, एकदम बॉटम से लेके टॉप तक लगा देना है और ये 0.382, 0.5 और 0.618 डाउन साइड के हमारे लिए टारगेट्स होने वाले। और अगर ये 0.5 का लेवल अपसाइड में ब्रेकआउट हो जाता है ना, देन एंड देन ओनली हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। बट फिर भी यहाँ पर बहुत ही अच्छे trading सेटअप्स बन रहे, वो हम थोड़ा सा 15 मिनट टाइम फ्रेम में डिस्कस करने वाले। अभी कुछ लेवल्स में आपके साथ में सिंपल यहाँ पर बताने वाला हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे प्राइस बहुत ही अच्छे से गिरा, देन पूरा दिन मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट करते हुए ऊपर चला। तो मैं सिंपल आपके साथ में दो लेवल शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो ये एक मेरे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। क्यों? इसके दो रीजन है। सबसे पहला रीजन आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस सिंपल यहाँ पर रेजिस्टेंस सपोर्ट रेजिस्टेंस सपोर्ट ले रहा है। आज भी यहाँ पर से प्राइस को रिजेक्शन मिला, तो ये इसी वजह से एक इंपॉर्टेंट लेवल मेरे लिए होने वाला है। अगर प्राइस यहाँ पर आएगा, यहाँ पर से रिजेक्शन लेके प्राइस नीचे गिर सकता है। क्यों गिर सकता है? अगर आप यहाँ पर सिंपल स्ट्रक्चर देखोगे तो प्राइस ने इंपल्स मूव लगाया, रिट्रेसमेंट लगाया, देन यहाँ पर से एक इंपल्स मूव और यहाँ पर से ये प्रीवियस स्विंग लो का ब्रेकडाउन हुआ, मतलब ये ट्रेंड में चेंज भी हो सकता है। और चेंज कहाँ पर से हो रहा है? एग्जैक्टली हमारे 0.5 के लेवल से। इसी वजह से प्राइस यहाँ पर से गिरा, देन अगेन प्राइस यहाँ पर से एक रिट्रेसमेंट लेगा और यहाँ पर से वो गिर सकता है और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची रिट्रेसमेंट का भी लेवल है। अगर मैं यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लूँगा और एकदम यहाँ पर टॉप से लेके बॉटम तक लगा दूँगा ना, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि एग्जैक्टली 0.618 इन लेवल्स के साथ में कोइंसाइड कर रहा है। इसी वजह से जब भी स्ट्रक्चरल लेवल्स हमारे फिबोनाची लेवल्स के साथ में कोइंसाइड करते, वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करते और प्राइस को इससे ब्रेक करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से सिंपल हमें क्या करना है, मैं आपको एक ट्रेंड लाइन भी बताने वाला हूँ। हमें क्या करना है, फाइव मिनट में जाना है। फाइव मिनट में जाने के बाद में यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बन रही है, ये वाली ट्रेंड लाइन को यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है। अभी जब भी ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन होगी, हो सकता है कि मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाए, then यहाँ पर से नीचे ये ब्रेकडाउन करे। अगर ये ब्रेकडाउन कर रही है तो मैं कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेना चाहूंगा, क्योंकि वही स्ट्रक्चर यहाँ पर मार्केट फॉलो कर रहा है। प्राइस गिरा, एक रिट्रेसमेंट लिया, then again market यहाँ पर से गिर सकता है। बट अगर प्राइस 17,000, ये वाला 17,740 का लेवल का ब्रेकआउट कर रहा है ना, इसका मतलब यहाँ पर से प्राइस फिर से हमारे 0.5 को टेस्ट करने के लिए ऊपर आ सकता है, 17,860 तक यहाँ तक आ सकता है। इसी वजह से 17,740 के ऊपर में बाइंग करने का सोचूंगा और इतना ही सिंपल analysis यहाँ पर निफ्टी में बन रहा है। अभी banknifty का analysis भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। वहां पर भी सबसे पहले वीकली टाइम फ्रेम में चलेंगे, आपको यहाँ पर भी एक बहुत ही अच्छा फॉल दिखेगा। बट फॉल आप देख सकते हो कि बहुत सारे यहाँ पर लगभग थ्री टू फोर मंथ्स ले गए ये फॉल होने को, बट ये कवर एक ही मंथ में हो गया। इसी को आप बोल सकते हो कि एक बहुत ही अच्छा बुल रैली हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एक बहुत ही अच्छे बुल्स यहाँ पर घुस चुके हैं। अभी सिंपल हमें अच्छे लेवल्स को ट्रेड करना है। तो यहाँ पर भी अगर मैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लूंगा और एकदम टॉप से लेके बॉटम तक लगा दूंगा ना, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस कहाँ पर पहुंच चुकी है। ये 0.618 गोल्डन रेशो पे पहुंच चुकी है और यहाँ पर से मैं एक पुल बैक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। क्यों? अगर आप यहाँ पर देखोगे प्राइस यहाँ पर से लेके यहाँ तक कंटिन्यूसली अपसाइड में मूव कर रहा है, एक प्रॉफिट बुकिंग आनी चाहिए और ये प्रॉफिट बुकिंग के लिए 0.618 एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है। और उसी तरीके से अगर हम थोड़ा सा फोर आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे और एक लेवल मैं आपके साथ में डिस्कस करना चाहता हूँ। अगर आपको पता होगा, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर होगे तो आपको पता होगा हमने इस वाले स्विंग को, ये बॉटम, ये टॉप और ये बॉटम को फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन का टूल लगाया था और ये 1, 1.272, 1.618 ये लेवल्स बहुत ही अच्छे से काम कर रहे थे। मैंने स्पेसिफिकली बोला था ये जो 1.618 जो लेवल है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है और अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट कर रहा है तो इस लेवल के ऊपर एक बहुत ही अच्छा ट्रेड बन सकता है। क्यों, मैं आपको बताने वाला हूँ और यही पूरी analysis मैंने कल अपने टेलीग्राम पे भी शेयर की थी, ये लेवल भी शेयर किया था कि ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। ये मैंने लेवल यहाँ पर मार्क कर लिया है।
अभी सिंपल वो क्यों इंपॉर्टेंट लेवल है अगर मैं वो बताऊं तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर टाइम टू टाइम यहाँ पर प्राइस ने रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, अगेन आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइस ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया और यहाँ पर दो बार मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया हुआ था। और ये एक फिबोनाची नंबर भी है, गोल्डन फिबोनाची नंबर है, इसी वजह से स्ट्रक्चर प्लस फिबोनाची बनाकर ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला था। और जैसे ही मार्केट ने यहाँ पर ब्रेकआउट किया, मैंने कल अपने टेलीग्राम पे पोस्ट किया हुआ था, ये लेवल्स आपके साथ में शेयर किए हुए थे कि मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। अगर आप यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखोगे तो मार्केट आज यहाँ पर ओपन हुआ, एक पुल बैक देखा, एग्जैक्टली मार्केट ने यहीं पर सपोर्ट लिया। अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके देखोगे ना, मैंने यहाँ पर बीच में कोई भी लेवल आपके साथ में शेयर नहीं किया था, सिंपल एक ही यही लेवल बोला था और यहीं पर से मार्केट ने एक बहुत ही अच्छी बुल रैली दिखाई है। अभी कल हम यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, यहाँ पर भी मैं आपको दो ही लेवल्स बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं फिर से आपको फोर आवर के टाइम फ्रेम में लेके चलना चाहता हूँ और ऊपर का रेजिस्टेंस कौन सा होगा वो बताना चाहता हूँ। अभी यहाँ पर भी हम फिबोनाची ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन का यूज करने वाले। सिंपल अगर आप यहाँ पर देखोगे, मार्केट ने ये हाई बनाया, देन मार्केट ने ये लो बनाया और अभी प्राइस इस वाले हाई का मतलब प्रीवियस स्विंग हाई का ब्रेकआउट कर रहा है, यहाँ पर से ये एक्सटेंशन हो रहा है। तो सिंपल हम क्या कर सकते हैं, फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल ले सकते हैं और यहाँ पर एकदम टॉप से लेके बॉटम तक लगा सकते हैं और आपको ये 1.272 ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल मिल जाएगा। यहाँ पर से प्राइस को अपसाइड से रिजेक्शन मिल सकता है, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कल का होने वाला है। ठीक है, अभी फिर से हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में आएंगे और सिंपल analysis होने वाला है। आप यहाँ पर देख सकते हो, हमें देखना है कि मार्केट यहाँ तक जाएगा। आप इस वाले स्विंग हाई के ऊपर एक छोटा सा स्कैल्पिंग का ट्रेड ले सकते हो, बट 42,500 का लेवल मेरे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है। यहाँ पर भी एक ट्रेंड लाइन बन रही है, वो ट्रेंड लाइन हमें मार्क करनी है। अगर ऊपर जाकर मार्केट रिजेक्शन लेता है और इस वाले ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन करता है ना, तो मैं कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेना चाहूंगा। एक बहुत ही अच्छा शॉर्टिंग का ट्रेड बन सकता है। क्यों? क्योंकि मैं एक प्रॉफिट बुकिंग बड़े टाइम फ्रेम में, वीकली टाइम फ्रेम में या फिर डेली टाइम फ्रेम में एक प्रॉफिट बुकिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ और उसी वजह से 15 मिनट टाइम फ्रेम में मैं डाउन साइड के ट्रेड्स लेना चाहता हूँ। यहाँ पर ऑब्वियसली एक ट्रेड बन रहा था, मैंने आपको कल बोला कि यहाँ पर बाइंग का ट्रेड बनेगा, एग्जैक्टली ये लेवल शेयर की, बट मुझे अभी ये लग रहा है कि यहाँ पर से मार्केट नीचे गिर सकता है, तो वही मैं यहाँ पर फॉलो करने वाला हूँ। अगर रिवर्स करता है 42,500 ब्रेक होता है तो ऑब्वियसली यहाँ पर से भी मार्केट बहुत ही अच्छे से ऊपर जा सकता है। अगर मार्केट 41,850 का लेवल, मतलब ये जो हमारा 1.618 और स्ट्रक्चरल लेवल जो हमने डेली टाइम फ्रेम में डिस्कस किया उसका ब्रेकडाउन कर रहा है ना यहाँ पर नीचे, तो ये एक फेक ब्रेकआउट हो जाएगा और इसी वजह से डाउन साइड में भी एक बहुत ही अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है banknifty में। ठीक है, तो यही पूरा पूरा analysis बन रहा है यार निफ्टी और banknifty का। होप है आपको ये पूरा analysis समझ में आ गया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और इसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते, थैंक यू वेरी मच.